देश में कोविड-19 की आपातकालीन तैयारियों की जांच के लिए सभी अस्पतालों में देशव्यापी मॉकड्रिल का आयोजन किया गया। चीन, अमेरिका और कुछ अन्य देशों में कोविड-19 के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए ये मॉकड्रिल की गई। मॉकड्रिल के दौरान अस्पतालों में कोविड से लड़ने के लिए उपलब्ध संसाधनों का आकलन भी किया गया, जिसमें आक्सीजन प्लांट, वेंटीलेटर, लॉजिस्टिक और मानव संसाधन पर विशेष ध्यान दिया गया और साथ ही साथ बुनियादी तैयारियां और उसके ढांचे का भी परीक्षण किया गया।
दुनिया के कुछ हिस्सों में फैल रहे कोविड के चलते भारत पूरी तरह से अलर्ट पर है। कोविड के किसी भी खतरे से निपटने की जुड़ी तैयारियों की जांच के लिए मंगलवार को देश भर के अस्पतालों में मॉक ड्रिल आयोजित की गई। इसका मकसद था कोविड तैयारियों को जांचना और किसी भी आपात स्थिति के लिए तैयार रहना। सबसे पहले बात राजधानी दिल्ली की करें तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में जाकर मॉक ड्रिल का जायजा लिया। इस दौरान उन्होंने स्वास्थ्य कर्मियों से कोविड की तैयारियों को लेकर चर्चा की। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि मॉक ड्रिल का मकसद आने वाले दिनों में अगर कोरोना के मामले बढ़ते हैं तो उसके लिए अपनी तैयारी की जांच करना है। उन्होंने कहा कि अस्पताल की कोविड को लेकर पूरी व्यवस्था है। ऐसी व्यवस्था दूसरे अस्पतालों में भी होनी चाहिए। अगर देश में कोरोना के मामले बढ़े तो हमारे अस्पतालों को पूरी तरह से तैयार होना चाहिए।
सारे देश में जो कोविड ट्रीटमेंट देने वाली सभी अस्पताल में मॉक ड्रिल की जा रही है, ताकि हमारी सारी हॉस्पिटल कोविड केस देश में बढ़े तो संपूर्ण तरीके से तैयार रहे, ताकि देश के नागरिकों को दिक्कत ना रहे और उसको अच्छी तरह से ट्रीटमेंट मिल सके।
सफदरजंग अस्पताल के चिकित्सा अधीक्षक ने बताया कि अस्पताल में एक ही छत के नीचे मरीजों को कोविड जांच से लेकर उपचार तक की सभी जरूरी सेवाएं उपलब्ध रहेंगी।
44 बेड की जो फैसिलिटी तैयार की है उसके अंदर आ, सभी चीज़ें हमने कोशिश की है एक जगह पर रहे, चाहे वो टेस्ट करने की हो, चाहे सैंपल लेने की हो, जांच करने की हो, ऑक्सीजन हो या वेंटिलेशन हो, सभी चीज़ें हमने एक छत के नीचे उपलब्ध कराई हैं।
कोविड की तैयारियों को लेकर पूरे देश भर में मॉक ड्रिल किया गया। सफदरजंग अस्पताल में भी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने मॉक ड्रिल का जायजा लिया। इसके पीछे कवायद ये रही कि कितना हमारा अस्पताल इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार है, साथ ही साथ ऑक्सीजन बेड, आईसीयू बेड किस तरीके से तैयार हैं।
दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कोविड के लिए आयोजित मॉक ड्रिल के लिए लोकनायक जयप्रकाश नारायण अस्पताल का दौरा किया। उन्होंने आपात स्थिति से जुड़ी तैयारियों की समीक्षा की। उत्तर प्रदेश के तमाम शहरों में भी मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने कहा कि यूपी सरकार कोविड के किसी भी संभावित खतरे से निपटने को तैयार है। बिहार के सबसे बड़े और कोविड नाइन्टीन
When the patients वो बढ़ते रहेंगे in a huge number, how the AIIMS Patna is now fully prepared to receive them, to treat them and give the best treatment.
अस्पतालों में बिस्तरों और चिकित्सा कर्मियों की उपलब्धता समेत अन्य तैयारियों का आकलन करने के लिए जम्मू और कश्मीर में कोविड प्रबंधन की तैयारी सुनिश्चित करने के लिए मॉकड्रिल आयोजित की गई। कोलकाता के अस्पतालों में भी मॉकड्रिल का आयोजन किया गया। स्वास्थ्य विभाग ने बेलियाघाटा, आईडी और बीजी अस्पताल में मॉकड्रिल को आयोजित किया, जहाँ कोरोना महामारी से बचाव की तैयारियों की समीक्षा की गई। उधर तमिलनाडु के स्वास्थ्य मंत्री एम ए सुब्रमण्यम ने कोविड मॉकड्रिल की समीक्षा करने के लिए चेन्नई के राजीव गांधी सरकारी अस्पताल का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने अस्पताल में स्वास्थ्य सुविधाओं और आइसोलेशन वार्ड्स का भी दौरा किया। गुवाहाटी मेडिकल कॉलेज में मॉकड्रिल किया गया और स्वास्थ्य कर्मियों ने चिकित्सा तैयारियों का अभ्यास भी किया। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल के अस्पतालों में भी मॉकड्रिल की गई। जयप्रकाश और हमीदिया अस्पताल में सुबह दस बजे से मॉकड्रिल शुरू हुई, जिसमें परिसर में स्थित आक्सीजन प्लांट से लेकर ऑक्सीजन की सप्लाई, वेंटिलेटर, आइसोलेशन बेड्स, जरूरी दवाइयों सहित सभी तरह की व्यवस्थाओं का परीक्षण और प्रबंध किया गया।
हॉस्पिटल में क्या क्या सुविधाएँ हैं, चाहे आइसोलेशन बेड की बात हो, चाहे वहाँ पर जो ऑक्सीजन बेड की बात हो, उनकी उपलब्धता कैसी है और जो दवाइयाँ जो लगती हैं अगर कोविड के समय उसके इलाज में, उसको भी देखा परखा जा रहा है। तो इस तरीके से पूरा जो अमला है यहाँ पर अस्पताल का वो मॉक ड्रिल में लगा हुआ है।
प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने हमीदिया अस्पताल पहुंचकर मॉकड्रिल का जायजा लिया।
पूरी व्यवस्थाएँ चुस्त दुरुस्त हैं और आज हमने मॉक ड्रिल पूरे प्रदेश में किया और कहीं कोई कमी नहीं है। उसके प्रोक्योरमेंट की पूरी हमारी प्रक्रिया है और हमारे पास सफिशिएंट दवाइयाँ हैं भी और जरूरत पड़ेगी तो हम दवाई ले भी सकते हैं।
तेलंगाना में भी हैदराबाद के गांधी अस्पताल में मॉकड्रिल के दौरान कोरोना से बचाव की तैयारियों की समीक्षा की गई। किसी भी आपात स्थिति से निपटने के लिए त्वरित कार्रवाई पर बल दिया गया। ओडिशा की राजधानी भुवनेश्वर और उत्तराखंड की राजधानी देहरादून में भी मॉक ड्रिल करके कोविड की तैयारियों का जायजा लिया गया। पणजी में भी कोविड की तैयारियों की समीक्षा के लिए मॉक ड्रिल हुई। महाराष्ट्र में भी मॉक ड्रिल हुई। मुंबई के जेजे अस्पताल में मॉक ड्रिल के दौरान कोविड तैयारियों की समीक्षा की गई।
अगर दिन में तीन हजार या उससे ज़्यादा भी पेशेंट आते हैं तो वो तैयार हैं इस चीज़ को, इस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए और यही सुनिश्चित कर रहा है ये मॉक ड्रिल, क्योंकि सभी हॉस्पिटल्स को ये कहा गया है, ये आदेश दिया गया है कि आप अपनी तैयारियाँ सुनिश्चित कर लें, भले ही वो ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड्स हों, आईसीयू हो, वेंटिलेटर सपोर्टेड बेड्स हों, दवाइयाँ हों, एम्बुलेंसेस हो, स्टाफ हो, सभी तैयारी में रहें।
मॉक ड्रिल के दौरान अस्पतालों में ऑक्सीजन, वेंटिलेटर्स और बेड्स की उपलब्धता की जांच की गई। चिकित्सकों और स्वास्थ्य कर्मियों की संख्या और उनका प्रबंधन, टीकाकरण कार्यक्रम की समीक्षा, सैंपल्स की जांच की गति जैसे पहलुओं को मॉक ड्रिल में शामिल किया गया। ड्रिल के दौरान देखा गया कि जिला स्तर पर कितनी स्वास्थ्य सुविधाएँ हैं। सामान्य bed, isolation bed, oxygen supported bed, ICU bed पर्याप्त संख्या में है या नहीं। गौरतलब है कि चीन में कोरोना का कहर लगातार जारी है। ऐसे में कोविड का प्रसार भारत में न होने पाए, इसको लेकर केंद्र सरकार अलर्ट मोड में है। केंद्र ने राज्यों को भी मुस्तैद रहने की सलाह दी है।